आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आप भी इंस्टाग्राम पर अपना यूज़र नेम चेंज कर रहे हैं और यहाँ पर आपको दिक्कत आ रही है, जो आपका यूज़र नेम है वो चेंज नहीं हो रहा है, आपको शो होता है this user name is not available, तो ये प्रॉब्लम आप कैसे ठीक कर सकते हैं, आइए आज की इस वीडियो में जानते हैं। तो उसके लिए सबसे पहले आपको अपने फ़ोन में इंस्टाग्राम ऐप को ओपन कर लेना है। तो यहाँ पर हम ओपन कर लेते हैं। ओपन करने के बाद आपको नीचे की तरफ जाना है अपने प्रोफाइल फ़ोटो वाले ऑप्शन पर, जो कि गोल सा आइकन बना हुआ है, इस पर आप टच करिए। यहाँ पर आपकी प्रोफाइल ओपन हो जाएगी। ऊपर एक ऑप्शन है एडिट प्रोफाइल, एडिट प्रोफाइल पर आप टच कर दीजिए। उसके बाद आपको यहाँ पर पहला ऑप्शन मिलेगा नेम का, दूसरा ऑप्शन है यूज़र नेम। तो यहाँ पर आप टच करिए। तो आप देख लीजिए यहाँ पर आपको एडिट प्रोफाइल में जाना है और यूज़र नेम का ऑप्शन आ जाएगा, इस पर आप टच करिए। तो यहाँ पर आपको इस तरह की प्रॉब्लम आती है, the user name is not available. तो यहाँ पर मैं आपको बताता हूँ क्या करना है। तो सबसे पहले हम इसे कट कर देते हैं पूरा। अब यहाँ पर आप जो भी यूज़र नेम रखना चाहते हैं अपने नाम का, तो यहाँ पर मैं आपको अपना नाम टाइप करके दिखाता हूँ। तो हम टाइप कर लेते हैं अपने चैनल का नाम। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, सबसे पहले आपको स्मॉल लेटर्स यूज़ करने हैं, आपके ज़्यादा चांसेस हैं यूज़र नेम अवेलेबल होने के। यहाँ पर नेम टाइप कर दीजिए। उसके बाद यहाँ पर आपको क्या करना है, डॉट जो होता है आपके फ़ोन में डॉट डाल दीजिए यहाँ पर इस तरह से। और यहाँ पर आपको कोई यूनिक डिजिट यूज़ करनी है, जैसे कि फाइव सिक्स इस तरह से यूज़ कर लीजिए। यहाँ पर आप देख सकते हैं हमने यूनिक डिजिट यूज़ करी है अपने नाम के बाद डॉट लगा दीजिए, या फिर आप इस तरह से कोई नीचे का जो ये होता है इसे यूज़ कर सकते हैं, इस वाले सिंबल को इस तरह से। तो यहाँ पर हमने इसे यूज़ कर लिया है। उसके बाद आप कोई नंबर ट्राई करिए डालकर, जैसे कि सेवन सिक्स, या फिर अगर ये अवेलेबल नहीं है तो आप कुछ और ट्राई करिए। चार से पाँच बार आप ट्राई करेंगे तो आपका ये प्रोसेस कंप्लीट हो जाएगा। तो जैसे कि हम ऊपर राइट कर देते हैं, राइट करेंगे तो आप देख सकते हैं यहाँ पर हमारा ये यूज़र नेम अवेलेबल है, यहाँ पर राइट टिक आने लग गया है। तो इसी तरह से आप दो से तीन बार ट्राई कीजिए, यूनिक डिजिट डालिए, सिंबल्स यूज़ कीजिए और आपकी ये जो प्रॉब्लम है वो ठीक हो जाएगी। उसके बाद ऊपर राइट कर सकते हैं आप और यहाँ पर आपकी जो प्रॉब्लम है वो ठीक हो जाएगी। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।